जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, मकर संक्रांति का पर्व आने ही वाला है। धनु राशि में इस समय सूर्यदेव गोचर कर रहे हैं। सूर्य के राशि परिवर्तन को ही संक्रांति कहा जाता है। जब सूर्यदेव मकर राशि में प्रवेश करते हैं तो इस राशि परिवर्तन को मकर संक्रांति कहा जाता है। पंचांग के अनुसार 14 जनवरी को मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाएगा। धनु राशि से सूर्य देव निकलकर मकर राशि में इस दिन गोचर करेंगे। इस दिन सूर्यदेव की उपासना की जाती है। पौष माह चल रहा है। मकर संक्रांति पौष माह का बहुत ही प्रमुख त्यौहार है। इस दिन माघ मास का आरंभ हो जाता है। इस साल मकर संक्रांति पर पूजा पाठ, स्नान और दान के लिए शुभ है। साढ़े आठ बजे से शाम पाँच बजकर छियालीस मिनट तक पुण्यकाल रहेगा। और इस बार की जो मकर संक्रांति है वो बहुत ही खास रहने वाली है, बहुत ही अद्भुत संयोग बन रहा है इस मकर संक्रांति पर। मकर संक्रांति पर मकर राशि में कई महत्वपूर्ण ग्रह एक साथ गोचर करेंगे। इस दिन सूर्य, शनि, गुरु, बुध और चंद्रमा मकर राशि में ही रहेंगे। ये पाँच ग्रह मकर राशि में ही रहेंगे जो कि एक शुभ योग का निर्माण कर रहे हैं, इसलिए इस दिन को और भी ज़्यादा खास माना जा रहा है। स्नान, दान और जीवन में बहुत ही पुण्य का फल प्रदान करता है ये और सुख समृद्धि लाता है जीवन में। इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करना चाहिए। अगर संभव हो तो किसी पवित्र नदी में जाकर स्नान करें या फिर घर में जब आप स्नान करें तो उसमें गंगा जल की कुछ बूंदें डाल लें। स्नान के बाद पूजा करें, सूर्य देव को नमस्कार करें और ज़रूरतमंद लोगों को कपड़े और खिचड़ी का दान करें। इस दिन खिचड़ी का बहुत ही विशेष महत्व होता है। दोस्तों, अब बात करते हैं पाँच ग्रहों का ये जो गोचर है, पाँच ग्रहों का जो ये संयोग बन रहा है, तो ये किन राशि के जातकों के लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। पाँच ग्रहों का जो महासंयोग बन रहा है, इससे पाँच राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही शुभ समाचार मिलने वाले हैं। सूर्यदेव के इस गोचर के फलस्वरूप आपको व्यापार में अपने भाग्य का साथ मिलेगा, सामाजिक कार्यों में आपको लाभ मिलेगा। आपको सूर्य का ये गोचर पराक्रमी बनाएगा, स्वभाव में साहस की वृद्धि करेगा, आपको कई क्षेत्रों से शुभ समाचार मिलेंगे और आपकी आमदनी के स्रोत भी बढ़ेंगे। इसके अलावा सूर्य का ये गोचर और साथ ही चार ग्रहों का और महासंयोग आपको समृद्धशाली बनाएगा, आपके जीवन को सुख सुविधाओं से भरपूर ये बना देगा, आपको बुद्धिमान, प्रतिष्ठावान और विवेक बनाएगा। सूर्य का ये गोचर आपके लिए कई मायनों में बहुत ही शुभ रहने वाला है। तो अब बात करते हैं वो पाँच राशियाँ हैं कौन सी। दोस्तों, इनमें पहली राशि है मेष राशि, दूसरी राशि है वृषभ राशि, तीसरी राशि है सिंह राशि, चौथी राशि है वृश्चिक राशि और पांचवी राशि है धनु राशि। सूर्यदेव का ये गोचर आपके लिए बहुत ही सौभाग्य वाला रहेगा। सूर्य का ये गोचर आपको तेजस्वी बनाएगा, आपकी पर्सनैलिटी में एक गजब का आकर्षण रहेगा। इस दौरान ग्रहों का ये गोचर आपके लिए बहुत ही शुभ साबित होगा। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।